यदि आप भी अपने रुके हुए periods तुरंत लाना चाहती हैं तो इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे आयुर्वेदिक काढ़े बताने वाली हूँ जिन्हें आप अपने घर का सामान ही यूज़ करके एक या दो मिनट में ही बना लेंगी। तो दोस्तों, मैं आपकी न्यूट्रिशनिस्ट शिखा, आप देख रहे हैं Miss Herb. तो चलिए आज का यह इंटरेस्टिंग वीडियो हम शुरू करते हैं। तो चलिए जल्दी से बनाते हैं हम पहला काढ़ा और यह भी जान लेंगे कि इसे आपको किस तरीके से पीना है। काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक बर्तन, उसको आपको गैस में रखना है और उसमें डालना है एक चम्मच देसी घी। यदि आपके पास देसी घी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसमें एक चम्मच सरसों का तेल भी यूज़ कर सकती हैं। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें आपको रिफाइंड ऑयल बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा आपको इसमें आधा चम्मच जीरा डालना है। जीरा आपके रुके हुए periods को बहुत ही तेज़ी से वापस लाने में मदद करेगा। सेकेंड इंग्रेडिएंट आपको यूज़ करना है हल्दी। कई बार periods के समय बहुत ज़्यादा ईचिंग या इरिटेशन होती है तो हल्दी उसे दूर कर देगी, क्योंकि हल्दी एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल होती है। आपको एक चम्मच हल्दी का पाउडर लेना है। अब आपको इसमें डालना है अदरक का पेस्ट। ये तीनों चीज़ें बहुत ही जल्दी भुन जाती है, इसीलिए आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है। जल्दी से जल्दी आप इन सारी चीज़ों को मिक्स करिए। इसके बाद आपको इसमें एक ग्लास पानी डाल देना है। आपको इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे तरीके से बॉईल करना है ताकि जो भी मसाले हैं वो आपस में अच्छे तरीके से मिल जाएं। इसके बाद आप चाहें तो इसमें स्वाद के लिए थोड़ा सा काला नमक भी डाल सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसे आपको किस तरीके से पीना है। तो जब भी आप यह काढ़ा बनाते हैं तो आपको इसे हमेशा गुनगुना पीना है। ठंडा करके पिएंगे तो इससे आपको कोई भी फ़ायदा नहीं मिलेगा, इसलिए हल्का गुनगुना पिएं। आपका जो काढ़ा है वह लगभग एक ग्लास बनकर तैयार होगा, तो आप इसे सुबह और शाम भी पी सकती हैं। यदि आप सुबह के समय चाय पीती हैं तो चाय पीने के एक घंटे बाद इसे पीना है और इसे पीने के एक घंटे बाद तक आपको कुछ भी खाना या कुछ भी पीना नहीं है। जब आप इसे शाम के समय पीते हैं तब भी आपको इसे इसी तरीके से पीना है। आप एक या दो बार ही इसे पियेंगे, इतने में भी आपके periods बहुत ही जल्दी आ जाएंगे। यदि आपको periods के समय दर्द होता है या periods बहुत ही रुक रुक कर आते हैं, ब्लीडिंग ठीक तरीके से नहीं होती या खुलकर ब्लीडिंग नहीं होती है, तो ये सारी प्रॉब्लम इस काढ़े को पीने से आपकी दूर हो जाएंगी। तो चलिए अब हम यह भी देख लेते हैं कि दूसरा काढ़ा आपको किस तरीके से बनाना है। इस काढ़े को बनाने के लिए आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत होगी, अदरक, गुड़ और अजवाइन। दोस्तों, अजवाइन में ऐसे गुण होते हैं जो कि आपके periods को खुलकर लाने में मदद करते हैं और आपके periods समय पर आते हैं। यदि periods के समय आपको दर्द होता है, पेट में दर्द या कमर में दर्द होता है, तो इस काढ़े का यूज़ करने से आपको ये प्रॉब्लम्स बिल्कुल भी नहीं होंगी। इस काढ़े को बनाने के लिए आपको एक बर्तन में एक ग्लास पानी डालना है।
अब इसमें आपको एक चम्मच अजवाइन का लेना है और एक चम्मच अदरक का पेस्ट लेना है। साथ ही साथ आप इसमें एक चम्मच गुड़ भी डाल दीजिए। आप एक या दो चम्मच भी गुड़ का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यदि आप इन तीनों चीज़ों को इक्वल अमाउंट में लेते हैं तो यह आपके लिए और भी ज़्यादा इफेक्टिव होता है। अब आपको पानी को इतना उबालना है कि पानी आधा ग्लास रह जाए। जब आप इन तीनों चीज़ों को उबाल रहे हैं तो इन्हें लो फ्लेम में उबालना है, आपको गैस को तेज करके इन्हें बिल्कुल भी नहीं उबालना है। दोस्तों, इसमें जो हमने गुड़ का यूज़ किया है वह एक ऐसी चीज़ है जो कि आपके periods लाने के लिए रामबाण है। यदि आपके periods IRREGULAR हो गए हैं किसी भी कारण से तो यह उसे रेगुलर करने में मदद करेगा। इसके साथ ही यदि आपके periods खुलकर नहीं आते हैं, बहुत ही कम ब्लीडिंग हो रही है, तो ये उन सारी प्रॉब्लम्स को भी दूर कर देगा। जब भी आप इस काढ़े को पीते हैं तो आपको इसे गर्म ही पीना है। आप चाहें तो चाय की जगह पर इस काढ़े को पीजिए तो यह आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। कुछ समय के लिए आप चाय को स्किप कर सकती हैं और उसकी जगह पर इस काढ़े को यूज़ करिए। इस काढ़े को एक या दो बार यूज़ करने से ही आपके periods आ जाएंगे। साथ ही यदि आप लंबे समय तक चाहती हैं कि आपके periods रेगुलर रहें, हर मंथ टाइम पर आएँ, तो इस काढ़े को आप ज़रूर पीजिए, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि आपके periods IRREGULAR हैं तो आप इन दोनों में से किसी एक काढ़े का प्रयोग ज़रूर करिए, इसे बनाकर ट्राई ज़रूर करिए। आप देखेंगे कि इससे आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिला है। और आपको यदि इससे फ़ायदा होता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आप किसी और तरह के वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, साथ ही बेल के आइकन को दबाइए ताकि जब भी चैनल पर नया वीडियो आए तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए Miss Herb साइनिंग ऑफ। जय हिंद।